Hello friends, welcome to Achieve JRF by Jyoti Garg. ये मेरा यूट्यूब चैनल है, अगर आपने इसको अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आज हम पढ़ने वाले हैं evaluation system के बारे में, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का लेसन। मैं स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि ये मेरा एक टेलीग्राम चैनल है जिसे आप ज्वाइन कर सकते हो। आपको यहाँ पे एक क्यूआर कोड दिख रहा होगा, आप इसको स्कैन करके ज्वाइन कर सकते हो या फिर इस लिंक के थ्रू भी ज्वाइन कर सकते हो। ये लिंक जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मैं डेली टेन पी एम क्या है लाइव क्विज कराती हूँ आप लोगों को और आपको फ्री पीडीएफ्स प्रोवाइड की जाती हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का लेसन। और आज का लेसन हमारा बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इससे एक ना एक क्वेश्चन ज़रूर आता है आपके एग्जामिनेशन में, तो वीडियो को लास्ट तक देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का लेसन। हम सबसे पहले हम बात करने वाले हैं evaluation system की कि evaluation system होता क्या है। Evaluation system जो है, जो एक डिजायर्ड चेंज आता है स्टूडेंट के अंदर, ठीक है, desired change in the sense कि मान लीजिए कि आप जब सेकंड या फर्स्ट क्लास में थे तब आपको क्या है टू का टेबल नहीं आता था। जो आपकी टीचर है उन्होंने आपको बताया कि बेटा देखो जब टू इंटू टू, टू को टू से मल्टीप्लाई करते हैं ना तो फोर होता है, ठीक है। तो ये चीज़ क्या है, ये चीज़ आपने नई नई सीखी है, ठीक है। तो ये क्या है, ये आप एक तरीके की आपकी क्या है डिजायर्ड लर्निंग है। और ये क्या है, एक तरीके की प्लान्ड लर्निंग एक्टिविटी है जिसे कौन प्लान करता है, आपके टीचर प्लान करते हैं। तो ये जब प्रोसेस किया जाता है कि एक स्टूडेंट ने कितना लर्न कर लिया है, कितना उसको समझ में आ गया है, तो उसे हम क्या बुलाते हैं, उसे हम बुलाते हैं इवेल्युएशन। उस चीज़ को जो जानने की तरीका है कि हमने कितना सीख लिया है, कितना हमें याद हो गया है, उसको जानने का तरीका क्या बुलाते हैं, इवेल्युएशन, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, इसके क्या है फोर बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं एजुकेशन के, ठीक है। ये चार कौन से फैक्टर्स हैं एजुकेशनल सिस्टम के वो देख लेते हैं। सबसे पहला होता है objective. Objective in the sense के हम क्या पढ़ाना चाहते हैं, क्या कराना चाहते हैं, हमारा उद्देश्य क्या है अपने स्टूडेंट्स को बताने का, ठीक है। सेकंड होता है हमारा करिकुलम। करिकुलम के अंदर क्या होता है, एक पर्टिकुलर जो हमारी क्लास होती है, मान लीजिए कि सिक्स क्लास का अगर हम देखते हैं तो सिक्स क्लास के अंदर जितनी भी हमारी बुक्स आती हैं, जितनी भी एक्टिविटीज आती हैं, ठीक है, तो स्टूडेंट को उसी हिसाब से प्रिपेयर कराया जाएगा। ऐसा तो है नहीं कि आप सिक्स क्लास के स्टूडेंट को सीधा ट्वेल्थ की preparation कराने लग जाओगे, नहीं। तो आपका करिकुलम। उसके बाद आता है मेथड। मेथड यानी कि आपके टीचर के पढ़ाने का तरीका। कुछ टीचर्स होते हैं जो ऑब्जेक्टिव टाइप में पढ़ाते हैं, यानी कि क्वेश्चंस को क्या है एमसीक्यू के थ्रू कराते हैं, ठीक है। कुछ होते हैं ब्रीफ में कराते हैं, और कुछ होते हैं कि पीपीटीज के थ्रू कराते हैं, कुछ होते हैं जो ब्लैक बोर्ड पे कराते हैं, कुछ होते हैं जो रोल प्ले के दौरान आपको सिखाने की कोशिश करते हैं। तो हर टीचर का क्या है अपना एक मेथड होता है।
उसके बाद बात आती है evaluation की। जब आपने ये सारा कुछ सीख लिया, ठीक है, उसके बाद क्या होता है, आपका एग्जामिनेशन होता है, ठीक है। एग्जाम की कौन-कौन सी क्लासिफिकेशन होती हैं वो मैंने इसके बाद आप लोगों के साथ अभी ही डिस्कस करने वाली हूँ, ठीक है। तो वो evaluation से हमें पता चलता है कि आपने कितने अच्छे से लर्न किया है चीज़ों को, कितने अच्छे से आपको समझ में आई हैं चीज़ें, ठीक है। चलिए अब फटाफट से बात करते हैं हम इंडियन एजुकेशन कमीशन की। अब इंडियन एजुकेशन कमीशन जो हमारी 1944 से 1966 में थी, उसमें क्या बोला गया है, उसमें बोला गया है कि जो evaluation है वो एक तरीके से क्या है, कंटिन्यूएशन प्रोसेस है, ठीक है। और ये एक तरीके का इंटरनल पार्ट है हमारे किस चीज़ का, टोटल सिस्टम ऑफ एजुकेशन का, ठीक है। ये क्या है, बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है हमारे किसमें, एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स के अंदर, और इससे क्या है, काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है स्टूडेंट की स्टडी हैबिट के ऊपर, ठीक है। अब बोलोगे कि मैम वो इस सिस्टम का स्टडी हैबिट्स के साथ क्या कॉम्बिनेशन आ गया, तो फ्रेंड्स इसका कॉम्बिनेशन ये है कि अगर मान लीजिए किसी क्लास में आपके मार्क्स कम आए, क्लास छोड़िए, आपकी ugc net के अंदर क्या है, मार्क्स कम आए, ठीक है, तो क्या होगा कि आपको थोड़ी सी निराशा होगी कि यार इतनी मेहनत करी उसके बाद भी क्रैक नहीं हुआ, ठीक है। तो क्या होगा, आप अपने स्टडी पैटर्न को उस समय चेंज करोगे, जाके evaluation जिसने की है उससे जाके फाइट तो नहीं करोगे ना, अपने स्टडी प्लान को चेंज करोगे, अपनी हैबिट्स को चेंज करोगे, ठीक है। इसी तरीके से आप की जो स्टडी हैबिट्स हैं उसको वो इन्फ्लुएंस करता है। सेकंड क्या है, जो टीचर का पढ़ाने का तरीका होता है, ठीक है, वो उस चीज़ को भी इन्फ्लुएंस करता है। बोलोगे कि वो कैसे, कि आपने पहले किसी और स्टूडेंट से, किसी और टीचर से क्या है, दिन रात बैठ के मेहनत करी, ठीक है, आपने फीस भी पे कर दी, ठीक है, कि यार ये टीचर मुझे बेस्ट लग रहा है, मैं इसी से पढ़ूंगा, लेकिन उस टीचर के साथ आपको रिजल्ट नहीं मिले, तो क्या होगा, आप कोई ऐसा टीचर देखोगे जिसके साथ आपको और ज़्यादा सेटिस्फेक्शन फील होगा, या फिर जिसका पढ़ाने का तरीका ऐसा होगा कि आपको समझ में आए, ठीक है। और यही खाली चीज़ें नहीं होती जिसे हम मेजर करते हैं एजुकेशन अचीवमेंट को, ठीक है, खाली एजुकेशनल अचीवमेंट नहीं है जिसे हम मेजर करते हैं, बल्कि इसके साथ साथ हम क्या करते हैं, इम्प्रूव भी करते हैं। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि हमारा जो रिजल्ट आया उससे आपने सबसे पहले क्या किया, अपनी स्टडी की हैबिट को चेंज किया, फिर क्या किया, अपने अपने आप को इम्प्रूव किया, क्योंकि जब हम इम्प्रूव करते हैं चेंज हम में तभी आता है, ठीक है। अब हम बात करने वाले हैं कि evaluation की क्या-क्या करेक्टरिस्टिक्स होती हैं, क्या-क्या उसके लक्षण होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम कॉम्प्रिहेंसिवनेस की। कॉम्प्रिहेंसिवनेस के अंदर क्या है, हम उन सारे एस्पेक्ट्स को देखते हैं जिससे एक बच्चे की क्या है, डेवलपमेंट हो सके। हम डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स को अपनाते हैं ताकि जो स्टूडेंट है उसको हम क्या है अच्छे तरीके से सिखा सकें, पढ़ा सकें, और जब evaluation का टाइम आए तब ऐसा ना लगे कि यार बच्चे को तो कुछ आता ही नहीं, ठीक है। हमने बच्चे जितना अच्छे से सीख सकते थे हम उसको सिखाने का उतना अच्छा प्रयास करें। नेक्स्ट आता है हमारा कंटिन्यूएशन।
Evaluation कभी ऐसा नहीं होता कि यार हमने अब पढ़ लिया है, अब हमारी evaluation कभी होगी नहीं, या हमने पीएचडी कर ली है अब तो evaluation होगी नहीं हमारी, ऐसा कभी नहीं होता है। जो हमारी evaluation है वो एक तरीके का कंटिन्यूएशन प्रोसेस है, ठीक है। आप चाहे अभी सोच रहे होंगे कि यार क्या किस टाइप की evaluation हो रही है, तो आप अगर नॉर्मल अपनी लाइफ को भी देखते हैं, ठीक है, आपकी जो अचीवमेंट्स हैं, जो आपके फेलियर्स हैं, उसको कहीं ना कहीं तो आप इवेल्युएट कर रहे हो ना। तो इसलिए कहा जाता है कि जो evaluation है वो कंटिन्यूएशन प्रोसेस पे होती रहती है, उसका कोई फिक्स्ड आपका टाइम नहीं है कि हाँ भाई अब तो evaluation हो गई, अब तो होने की नहीं है, नहीं। Evaluation क्या है, हमारा कंटिन्यूअस प्रोसेस है, ठीक है। चलिए अब जान लेते हैं evaluation के फंक्शंस के बारे में। Evaluation के फंक्शन में सबसे पहले बात आती है फीडबैक की। अब फीडबैक क्या होता है? फीडबैक से हमें ये पता चलता है कि हमारे स्ट्रेंथ्स क्या हैं और हमारी वीकनेसेस क्या हैं। यानी कि जिस सब्जेक्ट के अंदर हमारे मार्क्स अच्छे आ रहे हैं, जिस सब्जेक्ट के अंदर हमें इंटरेस्ट लगता है कि हाँ पढ़ना है, वो क्या है, हमारी स्ट्रेंथ्स हैं। लेकिन जिन सब्जेक्ट से हम भागते हैं, जैसे कि higher education, people development, DI आ गया, आरसी के से भी कुछ स्टूडेंट्स भागते हैं, तो वो क्या है, वो उनकी वीकनेसेस हैं। तो evaluation से हमें हमारी वीकनेसेस और हमारी स्ट्रेंथ्स के बारे में पता चलता है। सेकंड फंक्शन क्या होता है evaluation का, that is motivation. अब आप कहोगे मैम evaluation से मोटिवेशन कैसे मिल रहा है हमारा? Evaluation से मोटिवेशन आपको इस तरीके से मिलता है कि आपको पता चलता है कि आप कौन से सब्जेक्ट में वीक हो, राइट, और आपको जेआरएफ भी क्रैक करना है, तो जाहिर सी बात है आपको अपनी वीकनेस पे वर्क करना पड़ेगा। तो आपका मोटिवेशन क्या है? आपका मोटिवेशन है कि मुझे जेआरएफ चाहिए, तो उसके ऊपर जो आपका वीक सब्जेक्ट है उसके ऊपर आपको वर्क करने का एक तरीके से वो मोटिवेशन आपको प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट हमारा evaluation से क्या आता है, बेटर गाइडेंस मिलती है हमें। हमें पता है कि मेरा सब्जेक्ट क्या है यार, डीआई बहुत वीक चल रहा है मेरा, मुझे कोई ऐसा एजुकेटर चाहिए जो मेरा डीआई ना अच्छे से मुझे समझा सके, मुझे फॉर्मूलेज क्या हैं प्रैक्टिस में ला सके, और कोई ऐसा तिगड़मबाजी कर दे कि मुझे ना ज़्यादा दिमाग ना लगाना पड़े, डीआई में मैं क्वेश्चन देखूं और सॉल्व हो जाए। तो उसके लिए क्या होता है, आपको बेटर गाइडेंस की ज़रूरत होती है, ताकि जो आपके वीक पॉइंट्स हैं उससे क्या है आप फिर भी क्या कर सको, ग्रो कर सको, ठीक है। नेक्स्ट हमारा आता है रेमिडिएशन। रेमिडिएशन के अंदर क्या होता है, इसके अंदर हमें पता चलता है कि हमारे कौन-कौन से ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिसके ऊपर हमें खासा ध्यान देने की ज़रूरत है, जिसके ऊपर हमें यह है और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। तो ये सब कैसे पता चलता है हमें, evaluation से, ठीक है। और क्या पता चलता है, और हमें पता चलता है फैसिलिटेट प्लानिंग के बारे में। अब बोलोगे मैम फैसिलिटेट प्लानिंग क्या है?
Facilitate planning in the sense कि मान लीजिए आपने ugc net का एग्जाम दिया, आपके मार्क्स कम आए, ठीक है, अब आप क्या करोगे, अब आप फिर से जब स्टार्ट करोगे तो सबसे पहले आप प्लान बनाओगे कि आप कौन से सब्जेक्ट को कब पढ़ोगे, कितने घंटे पढ़ोगे, कितनी देर तक पढ़ोगे, फिर उस चीज़ को क्या है ऑर्गेनाइज करने की कोशिश करोगे। ऐसा तो है नहीं आपने प्लान बना दिया तो आप सीधा उसके ऊपर वर्क करने लग जाओगे, नहीं, कुछ टाइम तक आपकी बॉडी क्या है रेजिस्ट करेगी। आपने मान लीजिए कि प्लान बनाया मैं सुबह पाँच बजे उठ के पढ़ूंगा, लेकिन आप नॉर्मल टाइम पे क्या है सात या आठ बजे उठते हो, तो क्या आपको लग रहा है कि अगले दिन से आप पाँच बजे उठने लग जाओगे? नहीं, आप धीरे धीरे क्या करोगे, अपने आप को ऑर्गेनाइज करना शुरू करोगे, जो आपने टाइम टेबल बनाया है उसको फॉलो करने की कोशिश करोगे, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, इम्प्लीमेंटिंग लर्निंग एक्टिविटीज। उसके बाद जब आप धीरे-धीरे कोशिश करोगे हर चीज़ को ऑर्गेनाइज करने की, उसके बाद आप उसको इम्प्लीमेंट करोगे कि हाँ अब तो मैं उठने लग गया हूँ पाँच बजे, अब तो मैं जैसा मैंने प्लान बनाया था वैसे ही पढ़ूंगा। अपनी लर्निंग एक्टिविटीज़ को आप इम्प्लीमेंट करना शुरू करोगे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा revision of curriculum. Revision of curriculum में क्या होता है कि जो भी चीज़ें आप लोगों ने पढ़ी है, समझी है, ठीक है, उनको एक बार फिर से पढ़ना। अब आप बोलोगे मैं ज़रूरत क्या है दोबारा पढ़ने की, एक बार पढ़ तो लिया बहुत है। नहीं, क्यों नहीं? क्योंकि आपने जो एक बार पढ़ा है, ठीक है, वो आपके माइंड में एक बार बैठ गया, लेकिन ऐसा तो है नहीं कि आपने एक बार पढ़ लिया और आप उसमें से कुछ भूलोगे नहीं, ठीक है। तो वो जो छोटी-छोटी चीज़ें हम भूल जाते हैं, छोटी-छोटी बारीकियां हम भूल जाते हैं, वो हमारी रिवीजन से कवर हो जाती हैं। तो इसलिए रिवीजन हमारी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। फिर उसके बाद आता है इंटर इंस्टीट्यूशनल कंपैरिजन। अब बोलोगे मैम ये क्या चीज़ आ गई, तो इंटर इंस्टीट्यूशनल कंपैरिजन का मतलब होता है कि मान लीजिए कि मैंने दस स्टूडेंट्स का एक ग्रुप बनाया, ठीक है। अब वो जाहिर सी बात है टेन के टेन यूनिक माइंड्स हैं, हर किसी का सोचने का समझने का तरीका अलग है, सबको मैंने एक ही टास्क दिया, ठीक है, सबको एक ही टास्क दिया, तो हर बच्चा क्या करेगा, अपने माइंड के अकॉर्डिंग उस टास्क को कंप्लीट करेगा। और जाहिर सी बात है हर कोई अपने माइंड को यूज करके करेगा तो हर एक के रिजल्ट्स भी अलग-अलग ही आएंगे। तो ये क्या है, ये एक तरीके का इंटर इंस्टीट्यूशनल कंपैरिजन है, जिससे क्या होता है आपस में जो स्टूडेंट्स हैं उनको मोटिवेशन प्रोवाइड मिलता है कि यार अगर वो कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा एजुकेशनल डिसीजन मेकिंग। अब एजुकेशनल डिसीजन मेकिंग के अंदर क्या है, अब इसके अंदर क्या है, हमने सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे कि हमें क्या पढ़ना है, क्या पढ़ाना है, उसके बाद हम उसको क्लासीफाई करेंगे, एक दिन के अंदर हमें कितनी चीज़ें कवर करनी है, कितनी नहीं करनी है। फिर उसके ऊपर क्या है, हम प्लेसमेंट करेंगे, यानी कि इस टाइम पे मैं इस सब्जेक्ट को इतनी देर तक पढ़ने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, प्रमोशन वगैरह, यानी कि उस चीज़ को मैंने पढ़ लिया है, अब नेक्स्ट और क्या पढ़ सकता हूँ, उसके प्रैक्टिस करूँ या आगे बढ़ूँ। इस ऐसे ही आपकी जो एजुकेशनल डिसीजन मेकिंग है आप आगे लेते हो। नेक्स्ट आपका आता है submission of progress report to parents. अब आपने साल भर मेहनत करी, टीचर ने भी आपके साथ खूब लगकर मेहनत करी, तो आपको क्या लगता है आपके पेरेंट्स ने आपके पीछे मेहनत नहीं करी?
फ्रेंड्स, उन्होंने भी बहुत मेहनत करी। अब आप बोलोगे कैसे करी, पैसे ही तो फिल करें, नहीं, उन्होंने कैसे मेहनत करी? जब आप पढ़ते हो, ठीक है, तब आपने देखा होगा कि आपके जो रूम है उसके आसपास ज़्यादा शोर नहीं होता, बेशक बाहर हल्ला गुल्ला हो रहा होगा, आपके रूम के आसपास वो कोशिश करते हैं कि कम से कम आए उस दौरान, आपके रूम के आसपास कम से कम शोर हो, आपका जो फूड है वो आपकी टेबल के ऊपर ही आ जाए ताकि आपको बार बार यहाँ से वहाँ मूव ना करना पड़े। आपकी जो बुक्स हैं वो आप अपने अकॉर्डिंग जैसे रख के जाते हो वैसी रहती हैं, ये नहीं कि आपने पूरे बेड पे फैला रखी है तो फैली रहेंगी, नहीं, लेकिन आपने अगर प्रॉपर अपने टेबल के ऊपर रखी हैं तो वो आपको वहीं पे मिलेंगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या है, अपने आपकी पेरेंट्स की कंट्रीब्यूशन है आपकी स्टडीज़ से रिगार्डिंग, ठीक है। तो इसलिए क्या है, आपकी जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है वो आपके पेरेंट्स को भी दिखाई जाती है ताकि अगर कुछ आ, कुछ कमी रह गई है तो वो वहाँ से उसको पूरा कर सकें। अब हम बात करते हैं इवेल्यूशन टेक्निक की। जो इवेल्यूशन टेक्निक है वो क्या है, दो टाइप की होती हैं। एक होता है हमारा क्वांटिटेटिव टेक्निक और सेकंड होती है हमारी क्वालिटेटिव टेक्निक। क्वांटिटेटिव टेक्निक के अंदर हमारा आता है रिटन एग्जामिनेशन, ओरल एग्जामिनेशन और प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन, ठीक है। और क्वालिटेटिव टेक्निक के अंदर हमारा आता है observational and interviews, checklist, rating scales and cumulative records. अब इन सभी के बारे में हम एक एक करके बात करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना क्योंकि इसमें से एक क्वेश्चन आपका ज़रूर आएगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम क्वांटिटेटिव टेक्निक की। क्वांटिटेटिव टेक्निक के अंदर सबसे पहले हम बात करने वाले हैं रिटर्न एग्जामिनेशन की। रिटर्न एग्जामिनेशन को एक और नाम से बुलाया जाता है, that is paper pencil test, ठीक है। ये एक तरीके का टेस्ट होता है जिसके अंदर आपको आंसर्स क्या है रिटर्न फॉर्म के अंदर देने पड़ते हैं, जैसा कि उसके अंदर इंस्ट्रक्शंस दी होती हैं उसी के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होता है, आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाते हैं और आप इसका आंसर क्या है एक पेपर के ऊपर लिखते हो। नेक्स्ट हमारा होता है ओरल एग्जामिनेशन। ओरल एग्जामिनेशन का क्या मतलब है, यानी कि आपकी रीडिंग एबिलिटीज़ को टेस्ट किया जाता है, आपकी प्रोनाउंसिएशन की टेक्निक्स को टेस्ट किया जाता है और वाइवा लिया जाता है कि आप कितने अच्छे से लर्न करते हो, कितने अच्छे से अपनी चीज़ों को आप वर्बली एक्सप्लेन करते हो, ठीक है। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। और इसके बाद आती है हमारी प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन। प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन के अंदर क्या होता है, हम टेस्ट करते हैं, एक्सपेरिमेंट्स करते हैं और मैनिपुलेटिव स्किल्स को अपनी दर्शाते हैं, ठीक है। और ये सभी सब्जेक्ट्स के ऊपर नहीं होता, कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स हैं जिसके ऊपर हम प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन कर सकते हैं, जैसे कि साइंस हो गया, टेक्नोलॉजी हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, क्राफ्ट और म्यूजिक हो गया। इनके ऊपर हम क्या है अपनी प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन शो कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारी क्वालिटेटिव टेक्निक। क्वालिटेटिव टेक्निक के अंदर हम सबसे पहले बात करने वाले हैं ऑब्जर्वेशन की। ऑब्जर्वेशन क्या होता है? ऑब्जर्वेशन का मतलब होता है कि एक जो स्टूडेंट है वो किस तरीके से बिहेव कर रहा है और किस तरीके का उसका नेचर है। मान लीजिए कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं कि अगर उनका नेट क्रैक नहीं हुआ, वो सामने से आके किसको दोष देते हैं, अपने टीचर्स को दोष देने लग जाते हैं कि आप लोगों ने ढंग से नहीं पढ़ाया, आप लोगों की गलती है, मैंने तो फीस भी पे किया था उसके बाद भी मेरा क्रैक नहीं हुआ। जबकि वो खुद कुछ नहीं पढ़ रहे होते हैं या खुद से मेहनत नहीं कर रहे होते हैं। तो वो जो उनका बिहेवियर होता है उसे हर एक टीचर क्या है नोट कर रहा होता है, ठीक है। एक पर्पस होता है आप लोगों के बिहेवियर को नोट करने का, सिस्टमेटिक वे से देखने का। तो ये चीज़ें क्या है सारी रिकॉर्ड की जाती हैं कि आप किस तरीके से पढ़ रहे हो, नहीं पढ़ रहे हो, क्योंकि अल्टीमेट रिजल्ट्स आपके आने हैं, मेरे नहीं आने। आप पढ़ोगे तो, तो आपका फ़ायदा है, नहीं पढ़ोगे तो आप ही का घाटा है, ठीक है। नेक्स्ट होता है हमारा क्वालिटेटिव में इंटरव्यू मेथड। इंटरव्यू मेथड क्या है, इसको मोस्टली क्या है सुपीरियर मेथड माना गया है सबसे, ठीक है। क्यों माना गया है, क्योंकि एक रिसर्च के दौरान ये पाया गया था कि जो स्टूडेंट्स होते हैं वो मोस्टली क्या है चीज़ों को ज़्यादा बोल कर बता पाते हैं as compare to written way में, ठीक है। अगर आप उनसे क्वेश्चंस पूछते हो तो वो अपनी फीलिंग्स को और अपने वे आउट को ज़्यादा बेहतर एक्सप्रेस कर, कर पाते हैं as compare to written. Next हमारी आती है चेकलिस्ट। अब बोलोगे चेकलिस्ट क्या होता है? चेकलिस्ट के अंदर जैसे कि काफ़ी सारे हमारी रिकॉर्डिंग एविडेंस होते हैं, जैसे कि अगर आपने देखा होगा जब आपने टेंथ और ट्वेल्थ के एग्जाम्स दिए होंगे या फिर जब आपने अपना पीजी कंप्लीट करने के बाद आप वहाँ पे गए होंगे लास्ट क्लियरेंस लेने के लिए, तो वहाँ पे एक वो आपको क्या प्रोवाइड करते हैं, एक चेकलिस्ट प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। चेकलिस्ट के अंदर क्या होता है, चेकलिस्ट के अंदर वो जो भी आपने उनको आईडीज़ वगैरह दी गई होती हैं वो सारी की सारी वो चेक करते हैं। इसी तरीके से जो हमारी इवेल्युएशन की अगर हम बात करते हैं, इवेल्युएशन के अंदर वो देखते हैं कि आप क्लासरूम के अंदर कैसे बिहेव करते हो, आपको अगर कोई स्पेसिफिक प्रॉब्लम आती है तो आप उसको किस तरीके से डील करते हो, आपका बिहेवियर कैसा रहता है, ये सारी की सारी चीज़ें क्या हैं वो कलेक्ट करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं और इसी के बेसिस पे भी आपके मार्क्स जोड़े जाते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है रेटिंग स्केल। रेटिंग स्केल के अंदर क्या होता है, यहाँ पे जज किया जाता है आपके करेक्टर को, ठीक है। यानी कि अगर आप अच्छे से बिहेव करते हो और सारे टीचर्स का रिस्पेक्ट करते हो, किसी को कुछ बुरा नहीं बोलते हो, तो जाहिर सी बात है आपका रेटिंग स्केल हाई होगा और आप पढ़ने में भी अच्छे हो, ठीक है। लेकिन आप पढ़ने में बहुत अच्छे हो, एक्सीलेंट हो, हमेशा फर्स्ट आते हो, लेकिन आपका बिहेवियर क्या है, बहुत गंदा है, टीचर्स को आप पीठ पीछे क्या है गालियाँ देते हो, तो क्या होगा, क्या आपको लगता है तब भी आपका रेटिंग स्केल हाई आएगा? नहीं, तब आपका रेटिंग स्केल क्या है मीडियम या फिर लो पे चला जाएगा।
ठीक है, नेक्स्ट हमारा आता है क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड्स। अब क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड्स क्या है? क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड्स क्या है? एक धारणा के बेसिस पे बनाए जाते हैं या फिर जो आपके पास्ट रिकॉर्ड्स हैं उनको जोड़ जोड़ के बनाए जाते हैं। ठीक है, देखा होगा आपने कि जब आप छोटे थे तब आपको डायरीज मिलती थी, तो डायरीज के अंदर कई बार टीचर्स क्या है नोट लिखती थी और आपको बोलती की थी कि जाओ साइन करवा के लाना अपने पेरेंट्स से। तो वो क्या होते थे, वो एक तरीके के क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड होते थे एक स्टूडेंट के, जो कि एक टीचर के माइंड में बनते थे। ठीक है, और आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा शैतान स्टूडेंट्स जो होते थे, जब उनका पेपर चेक होता था, अगर उनका आधा मार्क्स भी बढ़ रहा होता था तो टीचर्स मना कर देते थे। क्यों मना कर देते थे? बिकॉज ऑफ देयर बिहेवियर, क्योंकि वो सारी चीज़ें क्या हैं, रिकॉर्ड होती हैं, वो कहीं ना कहीं ऐड होती चली जाती हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखनी है, ये सारी चीज़ें आपकी इवैल्यूएशन प्रोसेस का पार्ट होता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज का लेसन हमारा इतना ही था। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा मेरे यूट्यूब चैनल को, और प्लीज़ सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ये मेरे कुछ लिंक्स हैं जिसे आप जैसे ज्वाइन करना चाहे ज्वाइन कर सकते हैं और मेरे साथ जुड़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले लेसन में, तब तक के लिए keep learning, keep sharing. Thank you so much.